हेलो फ्रेंड्स मेरी वेडियो में आप से भी दोस्तों का स्वागत हैं मेरे नाम है मुद्माम अयूब सेफी आज मैं आपके लिए लेका आऊ बोस कंपनी का टूल्स जिसके आज हम करेंगे अन्बोक्सिंग और आपको पुरा पुरा वरक करकर दिखाएंगे जिसका कोड नंबर एगा पुरा पेसिनल जी एसबी वन एटी ल आई चलो वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों हमें एक सुन्दर सा प्यार सा एक ब्रीफ केस मिलता है जिसमें हमारा टूल्स बहुत ही सेफ रहता है और यहाँ पर उपर इसमें मार्क दिया गया है बोस कंपनी का और साथ में यहाँ पर एक कोड़ इसकें देगा इससे आप असली और नकली की पेचान कर सकते हैं और हम बोक्स को खोलते हैं हमें यहाँ पर पांच मेनवल मिलते हैं इसको रखते हैं सैड में और साथ में हमें यहाँ पर एक मशीन मिलती है जो कि मैं आपको कोल कर दिखाऊंगा यहाँ पर हमें एक मशीन मिलती है एक चार्जी मिलता है दो बैटरी मिलती है दोस्तों जिसे के मैंने आपको पार्ट वन वीडियो में बता आता अगर आपको पॉरी पुरी जानकारी लेनी है तो आपको डिस्क्रेप्शन में लिख मिल दाएगा वाँ भी देख सकते हैं तो जीसले कि हम बात कर रहे थे कि आपको अगली वीडियो में पार्ट टू में आपको पुरावरा करकर दिखाएंगे उसमें अपना जिस्क्रू खेंचेंगे याँ पर यहमारा बीछिए गञा पैंच नहीं और हम आपको उडम में खेंच कर दिखा एंगे और साफ़ाइज साथ हो साथ ऑपको भी पिंख और अब यहाँ इंच और rinश का साइज है यहां यहनिए यह TOMP आप यह नोएंस तरह से मेरे पास यह आप बीट और थी सूथ का ड्रील बीठेगा जिससे कि शाज हम इसमें यह पर यहाँ मूनियम और लोएमों करेंगे उसके असासम यह लिए चोड़ा नमबर का और यह हमारे पास 32 mm की अपने पास बेटी की जिस्तिम आपको करकर दिखाऊंगा और यह हमारा इट में बिटका ओलेगा जो इंट में ओल करेगा यह निकी दिवान में यह हमारा 6 mm का बीटेगा सबसे पहले हम वुड में इस कुरू कि यानिका मसीन का अंदाजा लगाएंगे उसमें कितने ताकत हैंगी वह कितने खिचाई करती है कि इसकी खुलाई करती है अब मैं आपको 32 से हमकी बिट से ओल करकर दिखाऊंगा जो कि हम हिंक्स वगेरा में लगाते हैं अलिजारी कबजों में वह आपको दिखा रहा हूं मैं ने आपको त्रसूल से से च criter lacks कि पिट अलो करकर दिखाया। और फिर 32 नम्बर की बिट साब लो करका दिखाया। हम मैं आपको ऐएलमौनियम के यानि कैसर में और करकर दिखाऊंगा living के इसमें में आपको 5 mm का ओल करकर दिखाऊंगा हम यहां पर रोल करते हैं हम आपको इसमें आप नमबर का ओल करकर दिखाएंगे दोस्तों अब मैं आपको इंगल में होल करकर दिखाएंगे मेरे पास जो इंगल थी एक इंची और डेड़ इंच की थी इसमें 5 mm का ओल कर रहे हैं मैंने आपको जो एलमुनियम की एंगल में आपको उल करकर दिखाएंगे में इसके मोटाई की बात करें लगबग 14 गेज किये जो के बहुत ही आसानिस और बहुत ही फिनिस्सिंग के साथ हमने होल किया है अब हम आपको इंट में रोल करकर दिखाएंगे दोस्तों यह हमारे पास एक इंच का आयरन का पाइप है जो कि इसकी मोटा यही वह 16 गेज की अब हम इसमें होल करेंगे हम सबसे पहले इसमें अपन सेंटर मारेंगे और इसके बाद हम इसमें थोड़ा सा ओयल डालेंगे हम सबसे आप मैंने आपको भी पांच एम के आरेन से ओल करके दिखाया एनगी बिट से अब हम आपको आठ नमबर की बिट से आरेन वे ओल करकर दिखाएंगे कि आपने देखा भी हमने इसमें दो कि एक पांच नमबर और एक आर्ट नमबर बहुत ही जब्रदस मसीने फूल पावर मशीन हैंगी दोस्तों अब मैं आपको चोटा के जमुटी चद्दर में के ओल करकर दिखाऊंगे जो कि मेरे पास आयरेन की हम जो इसमें ओल करेंगे और को धरन नमबर करेंगे आएए शोय तो यह यह जो है कि अधाओ कि अगय है अधाओ कि यह अधाओ कि अधाओ कि दोस्तों यह इंप्यक्ट ड्रिल बहुत ही पाउरफुल मशीन है इसमें मैंने आपको अनेक परकार के काम करकर दिखा जिसे वुड में होल करना एल्वनियू में होल करना आयरन में होल करना वाल में होल करना मुझे भी इतना अंदाजा नहीं था कि यह 14 गेज की चदर में भी आयरन में होल कर सकती है अगर आपको यह मसीन खरीदनी है परकार करनी है तो आपको डिस्क्रेप्शन में लिंक मिल जाएगा एमाजोन और फिलिपकार्ट का आप आप पर जाकर देख सकते हैं हमने इस वीड को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं आपसे नेक्ट वीडियो में वीडियों आपका मुद्बश शुक्रिया